हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel CDP queen Himanshi ma'am पर। मेरा नाम है रवि और आप मेरे साथ कर रहे हो अपनी सीटेट के लिए पर्यावरण की प्रैक्टिस क्लासेस, जिसका आज अगला भाग है। इससे पहले आठ या नौ क्लासें हो चुकी हैं हमारी, अगर आपने नहीं ली हैं तो कृपया चैनल पर विजिट कीजिए और देखिए हमारी Playlist में क्लासें पड़ी हुई हैं। सारी की सारी क्लासें आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं, तो आप उनको ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। प्रश्न है, हाथी अपने बड़े कानों का उपयोग कैसे करते हैं? हाथी अपने बड़े कानों का उपयोग कैसे करते हैं आपको बताना है। पहला ऑप्शन है कम मात्रा की ध्वनि सुनने के लिए, दूसरा है कीड़ों को उड़ाने के लिए, तीसरा है पंखे के रूप में, चौथा है उपरोक्त सभी। तो सभी लोग आंसर करेंगे एक बार, सभी को जोड़ लीजिए। आप लोग एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास में और अपने सभी साथियों को बुला लीजिए क्लास में। उसके बाद में करते हैं अपनी क्लास, धमाकेदार क्लास होने वाली है। तो एक बार सभी को जोड़ लेंगे, उसके बाद शुरू करते हैं क्लास। शेयर कर दीजिए सभी लोग एक बार, जो लोग जुड़ चुके हैं वो लोग क्लास को शेयर कर देंगे। तो बताइए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पंखे के रूप में। क्या हो जाएगा? पंखे के रूप में। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस विधि का उपयोग खाद्य पदार्थों को संरक्षित करने के लिए नहीं किया जाता है? नहीं बताना है, नहीं किया जाता है। पहला है खार, दूसरा है दहन, तीसरा है हिमीकरण, चौथा है कनस्तरबंदी। तो बताइए इनमें से खाद्य पदार्थों को संरक्षित करने के लिए किस विधि का प्रयोग नहीं किया जाता है? सभी को आंसर देना है। तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? दहन। अगर हम जला देंगे खाने को तो फिर खाना बचेगा क्या? नहीं बचेगा। तो इस प्रक्रिया का उपयोग नहीं करते हैं खाने को संरक्षण करने के लिए। क्वेश्चन है, निपेंथिस वह पौधा है जो शिकार करता है के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर आपको विचार करना है कि निपेंथिस जो पौधा है उसके बारे में विचार करना है कि उसके बारे में जो नीचे कथन दिए गए हैं उनमें से कौन से कथन सही हो जाएंगे। पहला है, यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में मेघालय में पाया जाता है। दूसरा है, इसका आकार घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है। तीसरा है, यह केवल छोटे कीड़े मकोड़ों को फंसाकर उनका शिकार कर सकता है। चौथा है, यह छोटे कीड़े मकोड़ों को खींचने के लिए मोहक आवाज़ निकालता है जो इसमें फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते हैं। तो बताइए इनमें कौन-कौन से ऑप्शन सही हो जाएंगे। सभी लोग आंसर करेंगे एक बार। जो लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल को Subscribe कर लेंगे साथ ही साथ, क्योंकि आपकी बेहतरीन तैयारी यहाँ पर हम करवा रहे हैं लगातार। अच्छी अच्छी क्लासें आपके लिए रोज़ के रोज़ डाली जा रही हैं, तीन से चार क्लासें।
तो बताइए इनमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही। तो इसमें जो पहला ऑप्शन है, यह पौधा ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय में पाया जाता है, ये तो सही है। दूसरा देखते हैं, इसका आकार घड़े जैसा होता है और इसका मुंह एक पत्ती से ढका होता है, ये भी सही है। तीसरा देखते हैं, यह केवल छोटे कीड़े मकोड़ों को फंसाकर उनका शिकार कर सकता है, ये गलत है क्योंकि आप बड़े कीड़ों मकोड़ों यानी मेढक आदि को भी फंसा सकता है। चौथा ऑप्शन है, यह छोटे कीड़े मकोड़ों को खींचने के लिए मोहक आवाज़ या आवाज़ नहीं निकालता है, जबकि क्या निकालता है, गंध निकालता है, तो ये भी गलत हो गया, यानी इसका ऑप्शन ए और बी सही है। अब नीचे देखते हैं तो ए और बी कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए में है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि केचुओं को किसान का मित्र माना जाता है। क्या लिखा है, केचुओं को किसान का मित्र माना जाता है। आगे है, इसके लिए निम्नलिखित में से सही कारणों को चुनना है आपको कि केचुओं को किसान का मित्र क्यों माना जाता है। तो आपको बताना है केचुओं को किसान का मित्र क्यों माना जाता है। यहाँ पर बताइए आप लोग। पहला ऑप्शन है केचुए केचुए मृत पट्टियों और पौधों को खाते हैं तथा इनके मल से ज़मीन उपजाऊ बनती है। दूसरा है केचुए खरपतवार खाते हैं जिससे मुख्य फसल की रक्षा होती है। तीसरा है केचुए ज़मीन में छेद बनाते हैं जिससे ज़मीन पोली हो जाती है। चौथा ऑप्शन है केचुए द्वारा बनाए गए छेदों से ज़मीन को आसानी से हवा और पानी मिल जाता है। तो आपको बताना है इनमें से कौन कौन से ऑप्शन सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर चार का सभी लोग आंसर कर दीजिए। केचुओं को किसान का मित्र क्यों माना जाता है, आपको बताना है क्वेश्चन नंबर चार का। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा, केचुए मृत पट्टियों और पौधों को खाते हैं तथा इनके मल से ज़मीन उपजाऊ बनती है। उसके बाद में है सी, उसके बाद में है डी वाला और सी वाला सही है। केचुए ज़मीन में छेद बनाते हैं जिससे ज़मीन पोली हो जाती है, यानी कि इसके ऑप्शन कौन कौन से सही हो जाएंगे, इसके ऑप्शन सही हो जाएंगे सी, डी और ए नंबर, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही है, सी, डी और ए। बी वाला गलत है, बाकी ए, सी, डी सही है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला। अगला क्वेश्चन है, जब कोई सपेरा अपने वाद्य यंत्र बीन को बजाता है तो सांप उसकी ध्वनि पर अपने सिर को इधर उधर घुमाता है। आपके विचार में सांप वाद्य यंत्र के प्रति अनुक्रिया कैसे कर रहा है? आपको बताना है कि जब कोई सपेरा आता है तो वो अपनी बीन बजाता है तो सांप इधर उधर उसके साथ में हिलता रहता है, तो आपको बताना है कि सांप वाद्य यंत्र के साथ अपनी प्रतिक्रिया या अनुक्रिया कैसे कर रहा है। ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन नंबर एक है उस वाद्य यंत्र को सूंघ कर, दूसरा है उस वाद्य यंत्र की ध्वनि को सुनकर, तीसरा है उस वाद्य यंत्र की गति को देखकर, चौथा है उस वाद्य यंत्र द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करके। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच का सभी लोग आंसर कर देंगे।
तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका हो जाएगा उस वाद्य यंत्र द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करके सांप क्या करता है, इधर उधर उसकी बीन के साथ में अपने आप को हिलाता रहता है। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, ब्लड मून के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? आपको बताना है ब्लड मून के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। पहला है, यह पूर्ण चंद्र ग्रहण के दौरान दिखाई देता है। दूसरा है, सूर्य के प्रकाश का परावर्तन इसे रंग में लाल कर देता है। तीसरा ऑप्शन है, चंद्र ग्रहण पर चंद्रमा का दृश्य ब्लड मून के नाम से जाना जाता है। चौथा ऑप्शन है, यह एक कैलेंडर माह में दो बार दिखाई देता है। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ब्लड मून के संदर्भ में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर छः का सभी लोग आंसर करेंगे। ब्लड मून के संदर्भ में हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही, या एक कैलेंडर माह में दो बार दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही है। देखते हैं क्वेश्चन अगला। अगला है, सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? आपको बताना है। सबसे बड़ा आंतरिक अंग निम्न में से कौन सा है? यकृत, फेफड़े, हृदय या फिर बड़ी आंत। सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर सात का काफ़ी आसान आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा यकृत। कौन है सबसे बड़ा? यकृत है सबसे बड़ा आंतरिक अंग। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मालवा सल्तनत के संस्थापक कौन थे? आपको बताना है मालवा सल्तनत के संस्थापक कौन थे। तो साथियों आपको एक चीज़ और बता दे रहे हैं कि कल से आपकी सीटेट सेकेंड पेपर के लिए साइंस की क्लास और सामाजिक विज्ञान की क्लास आपको मिल जाएगी नौ और दस बजे क्रमशः। तो आप नौ और दस बजे चैनल पर विजिट जरूर करना। आपके लिए दो क्लासें आपको मिलेंगी कल, एक नौ बजे मिलेगी और एक दस बजे मिलेगी कल से। साइंस की और सामाजिक विज्ञान की क्लास आपको कल से मिल जाया करेगी सुबह नौ और दस बजे। तो इसका बताइए क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आठ का, मालवा सल्तनत के संस्थापक कौन थे? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कौन थे? दिलावर खान घुरी। कौन थे? दिलावर खान घुरी। देखते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, मानव संस्कृति में उन्नति कहाँ से आती है? आपको बताना है मानव संस्कृति में उन्नति कहाँ से आती है? सरकार, भगवान, शुरुआती अनुभव या फिर एलियन। मानव संस्कृति में उन्नति कहाँ से आती है? क्वेश्चन नंबर नौ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? शुरुआती अनुभव से मानव संस्कृति में उन्नति आई है। कहाँ से आई है? शुरुआती अनुभवों से। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी हमारी वायुमंडल की सबसे निचली परत है? आपको बताना है इनमें से हमारे वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है। ऑप्शन है, पहला है क्षोभ मंडल, दूसरा है समताप मंडल, तीसरा है बाह्य मंडल और चौथा है ताप मंडल। तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इनमें से।
निम्नलिखित में से सबसे निचली परत है हमारे वायुमंडल की क्षोभ मंडल। कौन सी है? क्षोभ मंडल, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, क्षोभ मंडल। देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल वर्षा का घटक नहीं है? आपको बताना, कोई भी नहीं। तो बताइए कौन सा हो जाएगा इनमें से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह हो जाएगा option number C, hydrochloric acid. क्या हो जाएगा? हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये अम्ल वर्षा का घटक नहीं है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, गुर्दे में छोटी छन्नी जो अपशिष्ट को निस्पंदन अथवा छानने में सहायता करती है उसे क्या कहा जाता है? आपको बताना है। तो ऑप्शन देखिए और आंसर कर दीजिए सभी लोग इसका। गुर्दे में छोटी छन्नी जो अपशिष्ट को निस्पंदन अथवा छानने में सहायता करती है उसे क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर बारह का सभी लोग आंसर करेंगे। उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है नेफ्रॉन। क्या कहते हैं? वृक्काणु या नेफ्रॉन, उसको कहा जाता है नेफ्रॉन। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है अगला, निम्नलिखित में से कौन सा योग को सही ढंग से परिभाषित करता है? आपको बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो योग को सही ढंग से परिभाषित कर रहा है। पहला है शरीर और मन का संयोजन, दूसरा ऑप्शन है आत्मा और मन का संयोजन, तीसरा है शरीर मन और आत्मा का संयोजन, चौथा ऑप्शन है स्वस्थ मन और आत्मा का संयोजन। तो बताइए योग को सही ढंग से इनमें से कौन सा ऑप्शन परिभाषित कर रहा है? यहाँ से क्वेश्चन बनने की काफ़ी उम्मीद है, योग से संबंधित एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन कौन सा सही आपको लग रहा है? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? शरीर मन और आत्मा का संयोजन योग को सही ढंग से परिभाषित करता है। क्या करता है? शरीर मन और आत्मा का संयोजन। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित पर विचार करें। आपको विचार करना है इनमें से। पहला दिया है योगाभ्यास करते समय टाइट कपड़ों को प्राथमिकता देनी चाहिए। दूसरा है हफ्ते में एक या दो बार योग को छोड़ना उचित नहीं है। तो बताइए इनमें से कौन से ऑप्शन आपको लग रहे हैं सही हो जाएंगे क्वेश्चन नंबर चौदह का। क्या योग अभ्यास करते समय टाइट कपड़ों को प्राथमिकता देनी चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। हफ्ते में एक या दो बार योग को छोड़ना उचित नहीं है, ऐसा तो कुछ नहीं होता है। अगर कोई इम्पोर्टेंट काम पड़ गया तो आप छोड़ भी सकते हो या फिर नहीं भी छोड़ सकते हो। हफ्ते में क्या महीनों करते रहो लगातार, तो ऐसा कुछ कहीं पर नहीं लिखा होता है। यानी कि इनमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नाइदर, ना पहला और ना ही दूसरा। देखते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सतत विकास को बढ़ावा नहीं देगा? आपको बताना है सतत विकास को बढ़ावा नहीं देगा। निम्न में से ऐसा कौन ऑप्शन है जो सतत विकास को बढ़ावा नहीं देगा? पहला ऑप्शन है निजी के बजाय सार्वजनिक वाहनों का उपयोग करना। दूसरा है नई पोशाक के लिए हर सप्ताह खरीदारी करना। तीसरा ऑप्शन है ऊर्जा के स्वच्छ स्रोत का उपयोग करना। चौथा है वनीकरण। तो बताइए निम्न में से कौन सतत विकास को बढ़ावा नहीं देता है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी वाला, क्योंकि नई पोशाक अगर आप खरीदोगे तो उसमें आपको लग रहा है कि आप कुछ कर रहे हो, बढ़ावा कर रहे हो सतत विकास के लिए। नई पोशाक, ये इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन अगला। अगला क्वेश्चन है, ये थ्री आर हैं जो संसाधनों के संरक्षण में मदद करते हैं और हमें सतत विकास के मार्ग पर ले जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन थ्री आर में से नहीं है? आपको बताना है थ्री आर में से इनमें से कौन सा नहीं होगा। क्या रिड्यूस, रीयूज, रिफ्लेक्ट या फिर रिसाइकल? इनमें से कौन ऐसा है जो थ्री आर में शामिल नहीं है? कम करना, पुनः प्रयोग करना, प्रतिबिंबित करना या फिर रिसाइकल करना। तो ऐसा क्वेश्चन आपको एक दो बार हम करवा भी चुके हैं। पहले इसका हो जाएगा प्रतिबिंबित करना, इसमें नहीं शामिल है थ्री आर में। बाकी रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल ये तीनों थ्री आर में आते हैं। याद रखना आप लोग इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, इसको आप नोट कर लेना चाहे तो। देखते हैं आगे। आगे है थेवा कला क्या है, आपको बताना है थेवा कला क्या है। थेवा कला क्या है? दीवार पर, दीवारों पर चित्र बनाना या फिर फर्श की चित्रकारी या फिर कपड़ा चित्रकारी या फिर सोने का उपयोग करके कांच पर चित्रकारी। थेवा कला क्या है? सोने का उपयोग करके कांच पर चित्रकारी करना क्या कहलाता है? थेवा कला कहलाता है। कांच, सोने का उपयोग करके कांच के ऊपर चित्रकारी क्या कहलाता है? थेवा कला कहलाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, आपको बताना है इनमें से एक ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो सुमेलित है। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? एक ऑप्शन सुमेलित होगा, बाकी सारे के सारे गलत होंगे। तो बताइए कौन सा सुमेलित है इनमें से। ऑप्शन पढ़िए और आंसर कर दीजिए सभी लोग इसका। क्वेश्चन नंबर अठारह का पहला ऑप्शन दिया है बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी नई दिल्ली में है क्या? ये गलत है। दूसरा है भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण कोलकाता, यानी इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण विभाग कहाँ है? कोलकाता में बना हुआ है। लेकिन तीसरा भी देखते हैं, भारतीय वन्यजीव संस्थान कोयम्बटूर, या फिर चौथा है राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान जोधपुर। ये सारे गलत हैं, ऑप्शन नंबर बी सही है। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण ये जो विभाग बना है ये कहाँ बना हुआ है? कोलकाता में बना हुआ है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है पीसी कल्चर क्या है? आपको बताना है पीसी कल्चर क्या है। मधुमक्खी पालन है, मछली पालन है, मुर्गी पालन है या फिर उपयुक्त में से कोई भी नहीं है।
पीसी कल्चर क्या होता है साथियों, आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सभी को आंसर करना है। जो लोग नए जुड़ रहे हैं वो लोग चैनल को Subscribe कर लें साथियों अपनी बेहतरीन तैयारी के लिए, और जो लोग हमारे साथ लगातार बने हैं वो लोग वीडियो को लाइक कर लें और क्लास को एक बार शेयर कर दें सभी के पास में। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? पीसी कल्चर संबंधित है मछली पालन से। किससे? मछली पालन। और मधुमक्खी पालन किससे है? एपी कल्चर। किससे है? एपी कल्चर से संबंधित है मधुमक्खी पालन। आगे देखते हैं, आगे है which of the following is not an artificial building material. आपको बताना है इनमें से कौन सा बिल्डिंग मटेरियल ऐसा है जो आर्टिफिशियल नहीं है। जो आर्टिफिशियल नहीं है तो कैसा होगा? प्राकृतिक होगा फिर। तो देखते हैं, ब्रिक्स दिया यानी ईंट, ईंट तो आर्टिफिशियल बनाई जाती हैं। दूसरा है मुड, मिट्टी, मिट्टी कैसी होती है? मिट्टी कैसी होती है? प्राकृतिक होती है, यानी इसका यही ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी टाइल्स भी आर्टिफिशियल होते हैं और ग्लास भी आर्टिफिशियल बनाई जाती है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। मिट्टी कैसी है? आर्टिफिशियल नहीं है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है पर्यावरण शिक्षा में सामूहिक चर्चा से संबंधित शिक्षण विधि कौन सी है? आपको बताना है पर्यावरण शिक्षा में सामूहिक चर्चा से संबंधित शिक्षण विधि कौन सी है। पहला है भूमिका निर्वहन, दूसरा है व्याख्यान, तीसरा है वर्णन, चौथा है विचार गोष्ठी। तो पर्यावरण शिक्षा में सामूहिक चर्चा से संबंधित शिक्षण विधि आपको बताना है कौन सी हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का सभी लोग आंसर करेंगे, सभी लोग आंसर करिए एक बार। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा? विचार गोष्ठी। क्या हो जाएगा? विचार गोष्ठी, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से अप्रेक्षित शिक्षण सामग्री कौन सी है? आपको बताना है निम्नलिखित में से अप्रेक्षित शिक्षण सामग्री कौन सी हो जाएगी। पहला है फिल्म स्ट्रिप, दूसरा है चार्ट, तीसरा है चित्र विस्तारक यंत्र, चौथा है स्लाइड। तो बताइए निम्नलिखित में से अप्रेक्षित शिक्षण सामग्री कौन सी है। क्वेश्चन नंबर बाईस का सभी लोग आंसर करेंगे। और आपको बता दे रहे हैं जब तक कि आपकी कल सुबह नौ और दस बजे क्रमशः साइंस और सामाजिक विज्ञान सीटेट सेकेंड की क्लासें आपको देखने को मिलेंगी हमारे यूट्यूब चैनल पर, तो आप लोग विजिट करना नौ और दस बजे। तो बताइए इनमें कौन सा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर दीजिए, कौन सा आंसर सही हो जाएगा। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से अप्रेक्षित शिक्षण सामग्री चार्ट है, कौन सी है? चार्ट, ऑप्शन नंबर बी सही है। आगे चलते हैं, छोटी कक्षा में पर्यावरण अध्ययन विषय में रुचि उत्पन्न करने के लिए पढ़ाने का तरीका होना चाहिए। आपको बताना है छोटी कक्षाओं में अगर आप पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने जा रहे हो तो बच्चों के अंदर कैसे आप रुचि उत्पन्न करोगे कि वो आपके क्लास को पढ़ें पर्यावरण की। तो ऑप्शन देख, ऑप्शन पहला है आगमन, दूसरा है मनोरंजक एवं खेल संबंधी, तीसरा है रटने का, चौथा है निगमन का। तो आपको क्या करना चाहिए कि आपकी क्लास में बच्चों को रुचि उत्पन्न हो जाए।
तो आंसर करेंगे आप लोग एक बार। क्वेश्चन नंबर तेईस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? मनोरंजक एवं खेल संबंधी। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्याय के शैक्षिक शैक्षिक के द्वारा बच्चों को जानवरों का अवलोकन और उनका चित्र बनाने के प्रेरित करने का उद्देश्य आपको बताना है कि पर्यावरण अध्ययन के शैक्षिक के द्वारा या फिर शिक्षण के द्वारा बच्चों को जानवरों का अवलोकन और उनका चित्र बनाने को प्रेरित करने का उद्देश्य क्या होगा? पहला ऑप्शन है बच्चों को सृजनात्मकता का विकास करना, बच्चों में सृजनात्मकता का विकास करना, बच्चों में अवलोकन और रचना कौशलों का विकास करना, तीसरा है बच्चों में सौंदर्यगत संवेदना का विकास करना। तो बताइए इनमें से कौन सा हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर चौबीस का सभी लोग आंसर करेंगे। पर्यावरण अध्ययन के शैक्षिक के द्वारा या शिक्षण के द्वारा बच्चों को जानवरों का अवलोकन और उनका चित्र बनाने को प्रेरित करने का उद्देश्य क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बच्चों में सौंदर्यगत संवेदना का विकास करना और बच्चों में सृजनात्मकता का विकास करना, यानी इसके ये तीनों ऑप्शन सही। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ए, बी और सी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से पर्यावरण अध्ययन को सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन है आपको बताना है। इनमें से पर्यावरण अध्ययन सीखने का सबसे प्रभावशाली संसाधन कौन सा हो जाएगा? क्या वो परिवार के सदस्य हैं या फिर समुदाय के सदस्य होंगे, समाचार पत्र होगा या फिर कक्षा होगा? काफ़ी आसान क्वेश्चन है आज का, ये सबसे आसान क्वेश्चन लग रहा है। इसका हो जाएगा समाचार पत्र। क्या हो जाएगा? समाचार पत्र। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन है, इसमें एक समयावधि के समयावधि में छात्र द्वारा किए गए कार्य के साक्ष्य का संग्रह होता है या मूल्यांकन का कौन सा प्रकार है आपको बताना है। इनमें इसमें एक समयावधि में छात्र द्वारा किए गए कार्य के साक्ष्य का संग्रह होता है या मूल्यांकन का कौन सा प्रकार है आपको बताना है। ऑप्शन देखिए और बता दीजिए। इसमें एक समयावधि में छात्र द्वारा किए गए सभी प्रकार के कार्यों के साक्ष्य का संग्रह होता है तो यह मूल्यांकन किस प्रकार का मूल्यांकन है आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का तो आंसर कर दीजिए सभी लोग एक बार। इसको क्या कहते हैं? पोर्टफोलियो। क्या कहते हैं? पोर्टफोलियो। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर आगे। आगे इनमें से कौन सी शिक्षण में पर्यवेक्षित अध्ययन की तकनीकें हैं आपको बताना है। इनमें से कौन सी शिक्षण में पर्यवेक्षित अध्ययन की तकनीकें हैं? पहला है सामुदायिक सर्वेक्षण, दूसरा है फील्ड ट्रिप, तीसरा है सामुदायिक सेवा परियोजनाएं, चौथा ये सभी। तो आप लोग क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का एक बार आंसर करेंगे सभी लोग।
बताइए इनमें से कौन सी शिक्षण में पर्यवेक्षित अध्ययन की तकनीकें हैं? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी ये सभी की सभी पर्यवेक्षित अध्ययन की तकनीकें हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं, दिया है निर्देश देखते हैं। सबसे पहले सबसे उचित विकल्प चुनकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दी आपको देना है। तो सबसे उचित विकल्प हमें पढ़ना पड़ेगा। देखते हैं निम्नलिखित प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, पढ़ते हैं। लोगों का मनोरंजन करने के लिए नाचने वाले बंदर स्वतंत्र बंदरों से किस प्रकार भिन्न हैं? इसमें पूछा गया है कि जो लोग, जो बंदर नाचने वाले होते हैं, वो बंदर स्वतंत्र, जो बंदर घूमते रहते हैं, टहलते रहते हैं, यहाँ वहाँ कूदते फांदते रहते हैं, उन बंदरों से किस प्रकार से भिन्न है जो नाचते हैं बंदर, जो हम लोगों का मनोरंजन करते हैं, वो वाले बंदर आज़ाद घूमने वाले बंदरों से किस प्रकार से भिन्न है या फिर उनमें क्या अंतर है। तो इधर देखते हैं, इसके ऑप्शन दिए गए हैं। इस प्रश्न के माध्यम से क्या आकलन किया जा रहा है आपको ये बताना है। देखते हैं, पहला ऑप्शन है दो बंदरों के जीवन का मूल्यांकन किया गया किया गया प्रयोग है, दो बंदर के जीवन का मूल्यांकन किया गया, या फिर दो बंदर के जीवन का मूल्यांकन किया गया अवलोकन है, या फिर दो बंदर के जीवन की आकलन चर्चा है। तो बताइए इसके द्वारा क्या किया गया है, कौन सा आकलन किया गया है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर उनतीस का सभी लोग आंसर कर देंगे। इसका जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो बंदरों के जीवन की आकलन चर्चा की गई है। इसमें दो बंदर के जीवन की आकलन चर्चा बताई जा रही है कि एक बंदर जो है नाचने वाला है, जिसके ऊपर जो इसको पाल के रखता है उसको क्या बोलते हैं, मदारी बोलते हैं, उसका नियंत्रण होता है। और एक बंदर जो खुला घूमता है उसके ऊपर किसी का नियंत्रण नहीं होता। ये सब बताया गया है। तो इसको बोलेंगे दो बंदर के जीवन की आकलन चर्चा। आगे देखते हैं, आज का अंतिम क्वेश्चन है ये, पर्यावरण अध्ययन की एक अच्छी पाठ्यचर्या को बच्चों के प्रति सही, जीवन के प्रति सही और विषय के प्रति सही होना चाहिए। पाठ्यचर्या की निम्नलिखित विशेषताओं में कौन सी उपयुक्त आवश्यकता को पूरा नहीं करती? तो आप बताइए, ऑप्शन देखिए चारों और बताइए कौन सा आंसर सही हो जाएगा। पहला है यह भय एवं पूर्वग्रहों से मुक्त होने के मूल्य को बढ़ावा देती है। दूसरा है यह विषय को एक सामाजिक प्रक्रम के रूप में देखने के लिए शिक्षार्थियों हेतु आवश्यक है। तीसरा है यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया पर अधिक बल देती है। चौथा है यह शब्दावली और परिभाषाओं पर अधिक बल देती है। तो इसका आप लोग बता दीजिए क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस का सभी लोग आंसर करेंगे। इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा, यह शब्दावली और परिभाषाओं पर अधिक बल देती है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो साथियों आप लोग बताना कि आपको हमारी आज की क्लास कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही निकले हैं। क्लास काफ़ी अच्छी थी, मतलब कि ना ही तो बहुत ही आसान थे क्वेश्चन, ना ही तो बहुत ज़्यादा हार्ड थे। तो आपको बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही निकले हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप नए जुड़ रहे हो तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और बाकी सभी लोग इस क्लास को एक बार शेयर कर देंगे।